हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से एक बार मेरे YouTube channel में। जैसा कि आप सब जानते हो, 12 मार्च की जो Railway NTPC की जो फर्स्ट शिफ्ट की एग्ज़ाम है वो समाप्त हो चुकी है और आज के शिफ्ट में कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं उन्हीं के बारे में हम चर्चा करेंगे। अगर गाइज आज के शिफ्ट का आप पेपर देख रहे हो और आपको जो जो क्वेश्चन याद है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, ताकि जब भी कोई नया स्टूडेंट ये वीडियो देखेगा उनको भी पता चल सके कि आज की शिफ्ट में कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बगल में स्थित बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर कर ऑल पर क्लिक कर देना, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज के शिफ्ट में कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। सबसे पहला क्वेश्चन है, अकबर का राज्याभिषेक किस राज्य में हुआ था? यानी जो अकबर जो राज्य है उनका राज्याभिषेक किस राज्य में हुआ था? ऑप्शंस है कर्नाटक, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पंजाब। इसका राइट आंसर है दोस्तों पंजाब में अकबर का राज्याभिषेक हुआ था। कब हुआ था? 15 फरवरी 1556 ईस्वी को पंजाब के कलनौर में हुआ था क्या राज्याभिषेक। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मर्चकंटिनम पुस्तक के लेखक कौन है? यानी जो मर्चकंटिकम जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? इसका राइट आंसर है महाराज शूद्रक। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनी यात्री हैन सोंग किसके शासनकाल में भारत आया था? यानी जो चीनी यात्री हैन सोंग है वो किसके शासनकाल में भारत में आया था? इसका राइट आंसर है हर्षवर्धन के काल में। और जो चीनी यात्री फान है ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के काल में आया था। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 इनमें से कौन सा खिलाड़ी शामिल नहीं हुआ था? यानी जो आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 में कौन सा खिलाड़ी शामिल नहीं हुआ था? इसका राइट आंसर है युवराज सिंह। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की सबसे बाहरी परत को क्या कहते हैं? यानी जो भूमि होती है उसमें 3 लेयर पाई जाती है, इसमें से सबसे जो बाहरी परत होती है उसको क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर है क्रस्ट या भूपट्टिका कहा जाता है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद 370 का मसौदा यानी ड्राफ्ट किसने तैयार किया था? अनुच्छेद 370 का मसौदा जो ड्राफ्ट है ये किसके द्वारा तैयार किया गया था? इसका राइट आंसर है प्रधानमंत्री के निर्देश पर गोपाल स्वामी अयंगर ने मसौदा को तैयार किया था। यानी जो प्रधानमंत्री है इसके आदेश पर तैयार किया था। किसने? गोपाल स्वामी अयंगर ने। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2018 में विश्व पर्यावरण दिवस की थीम क्या थी? यानी 2018 में जो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था इसकी थीम क्या थी? इसका राइट आंसर है बिट प्लास्टिक पोल्यूशन, यानी प्लास्टिक से होने वाले प्रदूषण को कैसे ख़त्म किया जा सकता है।
इस दिवस को मनाने का फैसला 1972 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा विश्व पर्यावरण सम्मेलन में चर्चा के बाद में लिया गया था। इसके बाद 5 जून 1974 को पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। कब पहला पर्यावरण दिवस कब मनाया गया था? 5 जून 1974 को। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2021 का पद्म भूषण किसको मरणोपरांत दिया गया था? यानी 2021 में जो पद्म भूषण किसको मरणोपरांत पर दिया गया था? इसका राइट आंसर है तरुण गोगोई को। और किसके लिए मिला था? पब्लिक अफेयर्स असम के लिए इसे दिया गया था। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से बंगाल की खाड़ी में कौन सी नदी गिरती है? यानी इनमें से बंगाल की खाड़ी में कौन सी नदी गिरती है? ऑप्शंस है नर्मदा, ताप्ती, सिंधु और कावेरी। इसका राइट आंसर है कावेरी नदी में। नर्मदा, ताप्ती और सिंधु तीनों नदियां अरब सागर में गिरती है और जो कावेरी है वो बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? यानी जो हड़प्पा है वो कौन सी नदी के किनारे स्थित है? इसका राइट आंसर है रावी नदी के किनारे जो हड़प्पा है वह स्थित है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? यानी जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? इसका राइट आंसर है अरविंद कुमार। और जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है इसकी स्थापना कब होती है? 1 अप्रैल 1995 को इसकी स्थापना होती है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक पूरा ताम्र पाषाण काल में नहीं आता? यानी इनमें से कौन एक पूरा ताम्र पाषाण काल में नहीं आता? जो नव पाषाण काल है यह भी ताम्र पाषाण काल में आता है, जो मध्य पाषाण काल है यह भी ताम्र पाषाण काल में आता है, और जो पुराण पाषाण काल है यह भी ताम्र काल में आता है। लेकिन जो 3 नंबर ऑप्शन है ताम्र पाषाण काल, ये पूरा ताम्र काल पाषाण में नहीं आता। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो के द्वारा special situational awareness control centre की स्थापना की गई है, वह कहाँ पर स्थित है? यानी जो इसरो है भारत की रिसर्च एजेंसी द्वारा space situational awareness control centre की स्थापना कहाँ पर की गई है? इसका राइट आंसर है बेंगलुरु में। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तपेदिक रोग जिसे टीबी भी बोलते हैं, टीबी नहीं है ये टिब्बी है, यानी ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरियम या क्षय रोग किसके कारण होता है? ये एक बैक्टीरिया का कारण होता है जिसका नाम है माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैंकिंग सोडा में कौन कौन से तत्व शामिल होते हैं? यानी जो बैंकिंग सोडा होता है उसमें कौन कौन से तत्व शामिल होते हैं? जो सोडियम है, हाइड्रोजन है, कार्बन है, ऑक्सीजन, इन तत्वों को मिलाकर किसका निर्माण होता है? बैंकिंग सोडा का। और बैंकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र होता है NaHCO3, यानी सोडियम बाइकार्बोनेट, इसका रासायनिक सूत्र होता है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के जनक कौन है? यानी जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है इसके जनक कौन है? इसका राइट आंसर है डेनिस रिची। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्योग्राफी शब्द किसके द्वारा दिया गया था? यानी जो ज्योग्राफी शब्द है ये किसके द्वारा दिया गया था? इसका राइट आंसर है इरेटोस्थनीज द्वारा दिया गया था। इन्हें भूगोल का जनक भी कहा जाता है। किसे? इरेटोस्थनीज को। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य में सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है? यानी भारत के किस राज्य में सबसे अधिक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है? ऑप्शन है गुजरात में, कर्नाटक में, तमिलनाडु में और केरल में। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर 4, केरल में, जहां कितने हवाई अड्डे हैं? 4 हवाई अड्डे। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यों में आपातकाल कौन करता है? यानी जो राज्य होते हैं इसमें आपातकाल किसके द्वारा किया जाता है? इसका राइट आंसर है राष्ट्रपति के द्वारा। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2018 में FDI प्राप्त करने वाले देशों में भारत का कौन सा स्थान है? यानी जो 2018 में FDI प्राप्त करने वाले देशों में जो भारत का स्थान है वह कौन सा है? इसका राइट आंसर है 12वें नंबर पर आता है भारत, और 2019 में 9वें स्थान पर पहुंच गया था। और जो FDI है इसकी फुल फॉर्म होती है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया गेट पर अमर जवान ज्योति कब से प्रज्वलित की गई है? यानी जो इंडिया गेट है इस पर अमर जवान ज्योति कब से प्रज्वलित की गई है? इसका राइट आंसर है 1971। जो ऑप्शंस है वह है 1965, 1962, 1971। इसका राइट आंसर है 1971 में। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2019 में संगीत और कला के क्षेत्र में किसे पद्म विभूषण दिया गया था? यानी 2019 में संगीत और कला के क्षेत्र में किसे पद्म विभूषण दिया गया था? इसका राइट आंसर है बुदाती मुखर्जी को दिया गया था। किसको? बुदात्य मुखर्जी को। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेशी लोगों को लुभाने के लिए कौन सी योजना चलाई गई है? यानी जो विदेशी लोग हैं उनको लुभाने के लिए कौन सी योजना चलाई गई है? इसका राइट आंसर है मेक इन इंडिया चलाई गई है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रम से सजाए, यानी इनको क्रम से लगाना है। सबसे पहला कौन सा आंदोलन होता है? जो असहयोग आंदोलन है ये सबसे पहला होता है। और इसके बाद में कौन सा चोरा चोरी कौन है ये उसके बाद में होता है, और जो लास्ट में होता है वो भारत छोड़ो आंदोलन होता है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनको भी क्रम से लगाना है। जो महमूद गजनवी है ये पहले शासक काल थे, दूसरे मोहम्मद गोरी थे, इसके बाद में चंगेज खान आए, उसके बाद में तैमूर आए। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेकेंड जो जनरेशन का कंप्यूटर है इसमें किसका उपयोग किया जाता है? यानी जो सेकेंड जनरेशन का कंप्यूटर है इसमें किसका उपयोग लिया जाता है? जो ट्रांजिस्टर कंप्यूटर होता है इसका उपयोग लिया जाता है, यानी इसकी सेकेंड जनरेशन की पीढ़ी का नाम क्या है? ट्रांजिस्टर। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी एक स्टोरेज डिवाइस नहीं है? यानी इनमें से कौन सी एक स्टोरेज डिवाइस नहीं है? Register, flip flop, latches, adder and adder. इसका राइट आंसर है एडर एंड एडर। यह एक प्रकार की स्टोरेज डिवाइस नहीं है, यह ओनली PDF reader है, जिसमें PDF का निर्माण भी किया जाता है और PDF को पढ़ा भी जा सकता है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की पहली परत को क्या कहा जाता है? यानी जो सूर्य होता है इसकी पहली परत को क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर फोटोस्फीयर कहा जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी इतनी थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर गाइज आज की शिफ्ट का पेपर देखकर आए हो तो प्लीज़ आपको जो जो क्वेश्चन याद है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, ताकि जब भी कोई नया स्टूडेंट ये वीडियो देखेगा उनको भी पता चल सके कि आज की शिफ्ट में कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ नीचे दिए गए रेड कलर के बटन को दबाकर प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बगल में स्थित बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर कर ऑल पर क्लिक कर देना, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। अगर आपने लाइक, शेयर और कमेंट नहीं किया तो दोस्तों वो भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care friends. जय हिंद दोस्तों।
वीडियो देखने के वास्ते thank you भाई लोग, है ना। भी इसको लाइक भी करो भाई, कमेंट भी करो और सब्सक्राइब भी करो। ये तुम्हारा अपना चैनल है दादा।
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना, ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे। <laughs>